नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 13 फरवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है सोमवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, शिशिर ऋतु है, माघ महीना है, कृष्ण पक्ष की सातवीं तिथि है, नक्षत्र विशाखा है, योग वृद्धि है। दिन का जो करण है वो भव है और जो रात का करण है वह बाल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर दो बजकर छः मिनट से लेकर तीन बजकर इकतीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट से लेकर एक बजकर पाँच मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उस प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह आठ बजकर छब्बीस मिनट से लेकर नौ बजकर इक्यावन मिनट तक और यमगंड काल दोपहर ग्यारह बजकर सोलह मिनट से लेकर बारह बजकर इकतालीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा तुला राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शुक्र और नेपच्यून के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपे के लाभ भाव में स्थित शुक्र और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफी अच्छा, महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी दिन है आपके लिए। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हार्मनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है। आपके जो मित्र परिवार है उनसे कुछ सहायता भी मिल सकती है। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो भी आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। कुल मिलाकर देखा जाए तो दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित नेपच्यून और शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छे आइडियाज़ आज आपको आ सकते हैं। अगर आप जॉब लेस है तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। जो भी आपके कार्य क्षेत्र के जो सहकर्मी होंगे उनसे भी आज के दिन काफ़ी अच्छी मदद आपको मिल सकती है।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में से शुक्र और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, अब दोनों में जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। अगर आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हैं तो कुछ अच्छे इंट्यूशंस, कुछ अच्छे अनुभव आज के दिन आपको मिल सकते हैं। शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो आज का जो दिन है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। जो भी अनुमान लगाओगे वो सही साबित होते हुए नजर आएंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में से शुक्र और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वो आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है, जो हारमोनी है, वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आज के दिन को आपको कुछ अनपेक्षित लाभ, अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में से शुक्र और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज का जो दिन है आपका ट्रैवलिंग में गुजर सकता है। आज आपके आज आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। आज आपका जो दिन है बिजी डे भी साबित हो सकता है। सबसे महत्वपूर्ण बात, डॉक्यूमेंटेशन के बारे में कोई भी बात, किसी के कोई कमिटमेंट, प्रॉमिसेस, किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम हो जहाँ पर वन टू वन मीटिंग होती है, उस प्रकार के जो काम है वो आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो और वो काफ़ी ईजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे। अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में से शुक्र और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन आपको कुछ अच्छे आर्थिक लाभ वगैरह मिल सकते हैं, कुछ अच्छे इन्वेस्टमेंट वगैरह भी हो सकती है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर का जो वातावरण होगा वो भी काफ़ी अच्छा होगा। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप के पंचम भाव में से शुक्र और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो अगर आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हैं तो आज के दिन कुछ आज के दिन कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं। उसी प्रकार आज के दिन आप, आपको अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं या फिर नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो आज आपके जो अनुमान है वो सही साबित होते हुए नजर आएंगे। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। चतुर्थ भाव में से शुक्र और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा बिजी डे साबित हो सकता है, लेकिन आज के दिन कुछ अच्छे अनुभव आपको मिल सकते हैं। इंट्यूशंस भी आज आपको आ सकती है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। तो काफ़ी अच्छा दिन है। थोड़ा सा आज का जो दिन है बिजी हो सकता है, लेकिन दिन आपके लिए महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में से शुक्र और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार आज के दिन कुछ अच्छे इन्वेस्टमेंट वगैरह भी हो सकते हैं, थोड़ा घूमना फिरना भी हो सकता है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण और आप के द्वितीय भाव में से शुक्र और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आपका जो भी कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ आपकी इंटरेक्शन काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। कुछ नया आपको शुरुआत करना है करियर के मामले में तो आज के दिन आप कर सकते हैं, कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए तो काफ़ी अच्छा, महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी दिन आपके लिए साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में से शुक्र और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका जो मूड है वो काफ़ी अच्छा और सकारात्मक देखा जाएगा। जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वो भी काफ़ी अच्छा देख, अच्छी देखी जाएगी। आज आपके जो अनुमान है वो भी सही साबित होते हुए नजर आएंगे। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार का काम हो तो आज के दिन आप कर सकते हो, हाथ में ले सकते हो और वो ईजीली पूरे होते हुए नजर आएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में से शुक्र और नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके अनपेक्षित लाभ आज के दिन आपको कंपलसरी मिलेंगे। उसी प्रकार जो भी काम है जो कि आपके डॉक्यूमेंटेशन के बारे में कहीं घूमना फिरना, किसी को कोई कमिटमेंट, प्रोमिसेस, किसी भी प्रकार के वन टू वन जो काम है वो आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो और वो काफ़ी इजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे।
तो दोस्तों, ये था दिनांक 13 फरवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।